When you see me in the street, soldier, salute me. You just a groupie. Oh, you.
So guys welcome back to another video. तो इस वीडियो में भी आपको हिप हॉप का अपडेट्स दूंगा, तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखना। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेंगे हर्ष लिखारी भाई के बारे में। तो भाई ने अपने आने वाले ट्रैक का अनाउंसमेंट कर दिया है, जो कि एक कोलैब ट्रैक है और ट्रैक का नाम है ए जी जी बन के। तो अभी देखते हैं हर्ष लिखारी भाई का ये ट्रैक कैसा होता है। तो आप लोगों में से अगर कोई भी इस चैनल पर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे जरूर प्रेस कर देना ताकि आप तक ऐसा डेली हिप हॉप का अपडेट जाता रहे। तो चलिए अभी हम लोग बात कर लेंगे मुफड़ भाई के बारे में। तो आप लोगों को मैं पिछली वीडियो में बताया था मुफड़ भाई का एक ट्रैक आने वाला है डी एल नाइन कैप। काफी सारे लोगों को लग रहा था ये जो ट्रैक है सीधे मौत के लिए डिस्ट्रैक्ट होने वाला है। तो अभी ऑनकोर भाई मुफड़ भाई का दो एसएमएस शेयर करे थे जिसमें मुफड़ भाई लिखे थे जनवरी में बनाया था मैंने D L nine cap, glad to connect भाई। और ऑनकोर भाई लिखे थे लेकिन नाम बहुत सस्पेशियस है, वो लेट सी सबलिमिनल्स आए तो देख लेंगे फिर। तो अगर मुफड़ भाई ट्रैक के अंदर सीधे मौत के ऊपर सबलिमिनल शॉट लेता है तो सीधे मौत की तरफ से भी रिप्लाई आएगा। तो चलिए अभी हम लोग बात कर लेंगे mc stan भाई के बारे में। तो आप लोग जानते हो कुछ दिन पहले mc stan भाई स्पीड से मिले थे। तो अभी जो यूट्यूबर है पूरब झा, उन्होंने उसी सीन को रिक्रिएट करके एक वीडियो डाला है अपनी इंस्टाग्राम के अंदर। इसका लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग जाके चेक कर लेना। तो चलिए अभी हम लोग बात कर लेंगे बादशाह भाई के बारे में। तो बादशाह भाई एक ट्वीट करते हुए लिखे थे there will be a video for like a snake, nothing like you have ever seen and watch that video till the end. तो बादशाह भाई का और Raftaar भाई का जो ट्रैक है Like A Snake, उस ट्रैक का म्यूजिक वीडियो बहुत ही जल्द देखने को मिलेगा हम लोगों को। और एक भाई ने इंस्टाग्राम के अंदर कुछ ऐसा रील डाले थे, आप लोग पहले देख लो।
गाइज मैंने बादशाह भाई का एल्बम सुना अभी ek tha raja, और भाई मेरे को एक्स की याद आ गई लिटरली। दोनों मिड है बेंचोद।
और इसी के नीचे बादशाह भाई कमेंट करते हुए लिखे थे पर दोनों बज रही है। तो चलिए अभी हम लोग बात कर लेंगे एमसी इंसेन भाई के बारे में। सो बेसिकली एमसी इंसेन भाई हनी पाजी का ट्रैक सुन रहे थे और स्टोरी पे लिखे थे class six child inside me says yo yo forever I can't deny the fact sorry. So guys video अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक करके कमेंट जरूर कर देना। तो मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में नए अपडेट के साथ। अब तक के लिए tata bye bye and take care.